Hello everyone, this is Abhishek and you are watching Study With Abhishek. तो दोस्तों आज हम लोग एक और सैम्पल पेपर करने वाले हैं जो आपका जनरल अवेयरनेस का है, Navy, एम आर, डबल ए और एस एस आर के लिए। तो 25 क्वेश्चंस हैं इसमें। और शुरू करने से पहले एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि आप अपना जो स्कोर है उसको कमेंट करना ना भूलें। और हाँ, अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको जल्दी जल्दी मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, गोदान पुस्तक के लेखक कौन है? एक महादेवी वर्मा, दो मुंशी प्रेमचंद, तीन हजारी प्रसाद द्विवेदी और चार गोपाल सिंह नेपाली। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, यानी कि मुंशी प्रेमचंद्र ने गोदान पिक-, गोदान पुस्तक के लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन के प्रधानमंत्री कौन है? ली फंग, ली फेंग, ली केवियांग, हॉन जियांग। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी ली केवियांग जो है चीन के प्रधानमंत्री हैं, प्राइम मिनिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 24 जनवरी 2019 को P S L V C double four से कौन सा उपग्रह छोड़ा गया? कार्टोसैट वन, हैमसेट, कलामसेट, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी कि क्लैमसेट जो है इसे ही छोड़ा गया था 24 जनवरी 2019 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल कौन सा है? C R P F, B S F, Assam Rifles, P S U. सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी असम राइफल्स जो है देश का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी डिएगो मैराडोना का संबंध किस देश से था? अर्जेंटीना, दो ब्राजील, तीन जर्मनी और चार फ्रांस। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी अर्जेंटीना से इनका संबंध था। ये अर्जेंटीना के खिलाड़ी थे डिएगो मैराडोना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मगध विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? एक पटना, दो बोधगया, तीन नालंदा और चार सारण में। सही आंसर ऑप्शन दो हो जाएगा, यानी बोधगया में स्थित है मगध विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कुल कितने राज्य हैं? एक पच्चीस, दो अट्ठाईस, तीन उनतीस और चार चौंतीस। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी उनतीस राज्य हैं भारत में कुल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? निशान पाकिस्तान, पाकिस्तान रत्न, अंज-, अंजुमन ए पाकिस्तान, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, यानी निशान पाकिस्तान जो है पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कुमार संभवम के रचयिता कौन है? भास, भवभूति, कालिदास और तुलसीदास। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि कालिदास जो है कुमार संभवम के रचयिता हैं। ए-, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क, एथेंस, लंदन और वाशिंगटन। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी लंदन में है एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, परमवीर चक्र के बाद सबसे बड़ा शौर्य पुरस्कार कौन सा है?
एक वीर चक्र, दो महावीर चक्र, तीन अति विशिष्ट सेवा मेडल और चार विशिष्ट सेवा मेडल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी महावीर चक्र जो है परमवीर चक्र के बाद सबसे बड़ा शौर्य पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान एवं निकोबार की राजधानी क्या है? कवर्ती, किरीबाती, पोर्ट ब्लेयर, दिसपुर। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी पोर्ट बेल ब्लेयर जो है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुशाला किनकी रचना है? एक हरिवंश राय बच्चन, दो हजारी प्रसाद द्विवेदी, तीन राम रामधारी सिंह दिनकर और चार महादेवी वर्मा। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी हरिवंश राय बच्चन की रचना है मधुशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर, किसी राज्य के विश्वविद्यालयों के पदेन चांसलर कौन होते हैं? एक विधानसभा विधानसभा अध्यक्ष, दो विधान परिषद अध्यक्ष, राज्यपाल, हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी राज्यपाल जो हैं किसी राज्य के विश्वविद्यालयों के पदेन चांसलर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मारिया शारापोवा किस देश की टेनिस खिलाड़ी हैं? जापान की, रूस की, चीन की, अमेरिका की। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी रूस की ये टेनिस स्टार है मारिया शारापोवा। मिस यूनिवर्स जीतने वाली अंतिम भारतीय सुंदरी कौन थी? Sushmita Sen, Diana Hayden, Lara Dutta और ऐश्वर्या राय। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, लारा दत्ता जो थी मिस यूनिवर्स जीतने वाली अंतिम भारतीय सुंदरी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, युद्धक विमान जगुआर का निर्माता देश कौन सा है? United Kingdom, America, Israel, Italy. सही आंसर ऑप्शन एक हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम यानी यूके। ठीक है, ये इसी ने जगुआर का निर्माण किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुसेना अध्यक्ष को क्या कहते हैं? Admiral, air chief marshal, chief air marshal और मार्शल। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी एयर चीफ मार्शल बोलते हैं वायुसेना अध्यक्ष को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फिल्म मंगल पांडे में मंगल पांडे की भूमिका किसने निभाई थी? अजय देवगन ने, आमिर खान ने, मोहन गोखले ने, प्रकाश दुग्गल ने। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, आमिर खान ने मंगल पांडे में मंगल पांडे की भूमिका निभाई थी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राष्ट्रमंडल खेल भारत में किस वर्ष आयोजित हुआ था? 2008 में, 2006 में, 2010 में और 2012 में। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी 2010 में राष्ट्रमंडल खेल भारत में आयोजित हुआ था। सर क्रिक विवाद किन दो देशों से संबंध है? भारत पाकिस्तान, भारत चीन, भारत म्यांमार, भारत अफगानिस्तान। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी भारत पाकिस्तान से संबंधित है ये विवाद, सर क्रिक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध चरित्रम के लेखक कौन है? कालिदास, अश्वघोष, चंद्रगुप्त मौर्य और बाणभट्ट। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी अश्वघोष जो हैं बुद्ध चरितम के लेखक हैं। ठीक है, एलआईसी का शब्द विस्तार क्या है? Life insurance corporation, life individual corporation, life index corporation, life insurance company. सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मणिपुर की राजधानी क्या है? आइजॉल, इम्फाल, अगरतला और कोहिमा। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी इम्फाल जो है मणिपुर की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पच्चीस नंबर, सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? Kilimanjaro, mount K two, mount Everest और कंचनजंगा। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी माउंट एवरेस्ट। दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे आज के ये क्वेश्चन तो खत्म हो गए, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे थे आप लोगों के लिए। सभी क्वेश्चन आप लोग अच्छे से कर लेना और अपना स्कोर कमेंट करना ना भूलना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा। कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट कर सकते हो कमेंट सेक्शन में, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।